करमपाल भाई एक भजन दादा lakhmi chand का अपरंपार तेरी माया प्रभु के कर देख छन में मन की सोची बनती को ना जो मानस के मन या कार्रवाई हो जाएगी ना जो करिए स्टेज पर बूंदे बोल रहे हैं जिस दिन इनके बालक लायक जाएंगे ना न्यू ढूंगे मारना बूंदे बोलन उस दिन ये कलाकार भी समझ जाएंगे और पब्लिक भी समझ जाएगी।
हम्म। इनका घर है। हम्म।
बाकी पब्लिक ने स्वाद लेना तो मतलब हो भाई साहब इसे इसे बूढ़े देखे हैं छोरी नाचे हैं ढूंगे भी देखेंगे यार बैठे बैठे न्यू भी कहेंगे बोले ना वो ढूंगे मारे बोले और उड़े बैठे भी रहेंगे सारा दिन आ भी जाएंगे।
है। है।
तो वह गलती तो कलाकारों की कई कलाकार ने बोले हम क्या करा पब्लिक चाहो पब्लिक तो नहीं चाहूंगी उगाड़े हो जो स्टेज पर हो जाओ।
ना ना
हमारी रागनी हो इतना यूथ सुनो Delhi_University में जहाँ आज तक रागनी नहीं गाई कनाट प्लेस में हमने तो वहाँ टिकट लगा लगा के शो हुए हैं हमारे जानी चोर के सांग करे हैं।
अच्छा।
ऐसा नहीं है भाई साहब वही बात है ना समझाने का फर्क है। जो एक बार हमको सुन लेता है भगवान की दया से वो जुड़ता है।
हम्म।
बहुत से यूथ और लेडीज लड़कियां कॉलेज में ऐसी जो ये बोलती भाई साहब आपकी रागनी सुन के हमने रागनी सुनने लगे नहीं कदे रागनी तन्नू नफरत सी हुआ करते। आजकल के युवा साथी क्या करते हैं देखो
हम्म।
सबसे पहले मोटरसाइकिल फोन चाहिए गोज में बर्तन खातर पीछे मांगे तीन तीन बजे एक रोज में घर वाले न्यू सोचे थे हमारा छोरा लागे फौज में।
हम्म।
पैर बदी पे धरण लाग गया करण लाग गया बदमाशी कहे सुने की माने कोन्या ईसा जाम्या सत्यानाशी मात पिता कुछ कह दे तो फिर गालन ने वो चाले फांसी।
हम्म।
भाई माँ बाप रहने रहना बासी वो मांगे दाल फराई ओ नहीं रह समझ में आई।
मेरे साथ हैं हरियाणा के युवा दिलों की आवाज़ भाई vikas satrod। हरियाणवी रागनी को एक नया रूप दिया है, युवाओं को भी रागनी के प्रति आकर्षित किया है। ऐसी मीठी आवाज़ कि आज का युवा जो हरियाणवी पॉप के या दूसरे फिल्मी गानों के पीछे भागता है वो vikas satrod को सुनता है। तो विकास जी आज यहाँ एक कार्यक्रम में थे, गौशाला में मुलाकात हुई, तो क्यों न भाई से बातचीत की जाए। आप वीडियो को शेयर करें, अपने कमेंट लिखें। मैं आपका दोस्त करमपाल बात करते हैं। जी भाई साहब नमस्कार।
भाई साहब करमपाल भाई नमस्कार और padtal tv के सभी दर्शकों को हाथ जोड़ कर राम राम।
एक तो बहुत बधाई, एक यंग लड़का बीटेक पास, इंजीनियरिंग और रागनी की तरफ ये कैसे हुआ?
भाई साहब देखो बीटेक तो करवाई थी घर क्या ना इन रागनियां था बचाने खातर, क्योंकि मेरा शौक था बचपन से ही, चौथी क्लास से ही।
अच्छा। है। हाँ।
और घर के नू चाहूँ थे अभी और रिश्तेदार ही डाले यारे प्यारे बटे वहीं डाले इंजीनियर बन जे विदेश में देश में नौकरी कर ले नौकरी लायक जा सरकारी।
हम्म। हाँ।
तो उनसे बचने के लिए इंजीनियरिंग तो मेरी ये मानो कि पार्ट टाइम है।
अच्छा।
<laughs> मेन तो अपना ये हमारी एक प्रिंसिपल होया करती प्रतिभा सिंह, वो कहा करती बोले लोग तो बीटेक करें साथ साथ पार्ट टाइम को जॉब करे हैं, तू बोलिया बीटेक नहीं पार्ट टाइम ले रहा है।
है। है।
तो बीटेक तो थोड़ा बहुत घर क्या न करवा दी थी धक्का है।
लगाओ शौक सा किवें?
अब शौक तो आप अब तो चलो साजबाज तो नहीं है।
हाँ, दो एक लाइन है। हाँ।
एक मेरी रागनी काफ़ी वायरल हुई थी युवा साथियों के ऊपर और एक दारू के ऊपर रागनी काफ़ी जब ये, ये चलाया करती टिकटॉक तो काफ़ी वायरल हुई थी वो रागनी।
हम्म। हम्म।
वो है मात पिता का नाम डबो दे इसी औलाद बताई रे, नहीं रे समझ में आई। आजकल के युवा साथी क्या करते हैं देखो,
हम्म।
सबसे पहले मोटरसाइकिल फोन चाहिए गोज में, बर्तन खातर पीछे मांगे तीन तीन बजे एक रोज में, घर वाले न्यू सोचे थे हमारा छोरा लागे फौज में।
हम्म।
पैर बदी पे धरण लाग गया करण लाग गया बदमाशी, कहे सुने की माने कोन्या ईसा जाम्या सत्यानाशी, मात पिता कुछ कह दे तो फिर गालन ने वो चाले फांसी।
हम्म।
भाई माँ बाप रह निरणा बासी, वो मांगे दाल फराई, ओ नहीं रे समझ में आई।
वाह, क्या विकास के बारे में मतलब दर्शक भी कहे हैं जो रागनी सुनने वाले हैं, ये भी अपने गुरु की तरह साफ सुथरा गावा है, बदा इसने भी नहीं गाया कोई।
देखो ये बात आपकी सही है, बद्दा भी नहीं गाया। और हमारी कोशिश करमपाल भाई पता क्या रहती है, रागनियों को यूथ पता नहीं क्यों सुनना छोड़ गया।
हम्म।
रागनी गाने वाले जोर लाने पर ज़्यादा ध्यान रखे हैं, वो जोर ला दो, जोर ला दिया, आवाज़ की लिमिट पांचवा सुर की हिला दिया छठा सुर का जोर, आवाज़ बिगड़ गई।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अब आपने अगर वो रागनी सुन रखी है तो आप तो समझ लोगे कि कही हो।
हम्म।
नया बच्चा जब उसने किलकी मारोगे हुआ करोगे तो नए बच्चा का समझ में तो नहीं आवे के गावे।
हम्म।
हमारा मकसद ये रहता है कि जितना गला जितनी आवाज़ उतना गाओ, ऐसा गाओ कि शब्द सबको समझ में आ जाए। और ये कोई आश्चर्य बात नहीं है।
हम्म।
देखो मैं तो पता नहीं मतलब जनता ने क्यों इतना प्यार दिया। कोरोना में हम लाइव कराया करते फेसबुक पर, प्रोग्राम तो बंद हो गए थे।
हम्म। हम्म।
हालांकि मैं उस उनके चरणों की धूल भी नहीं हूँ, हरियाणा प्रदेश के एक मोहम्मद रफ़ी का दर्जा जिनको मिला राजकिशन जी, लेकिन मेरे पास आज भी आपको स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, सैकड़ों ऐसे कमेंट आए, बोले भाई साहब आंख बंद करके सुना है नू लागे राजकिशन गान लग रहा है।
हम्म।
तो वहाँ से मेरा थोड़ा हौसला बढ़िया।
हम्म।
हालांकि मैं कुछ भी नहीं हूँ उनके आगे, जीरो हूँ, लेस मात्र भी नहीं हूँ, लेकिन लोगों ने प्यार प्रेम दिया तो कुछ सोच समझ के उन्होंने बोला होगा।
हम्म। अच्छा, किसकी ज़्यादा गाते हो? जैसे रमेश जी, पंडित lakhmi chand की ज़्यादा गाँव है, आप किसकी ज़्यादा गाओ हो?
भाई साहब मैं गाता हूँ सबकी, मैं गाता हूँ मौके के हिसाब से रागनी। दादा lakhmi chand, मांगेराम, धनपत, दयाचंद, बाजे भगत, मुंशी राम जांडली, ज्ञानी राम और अपना ये जगदीश चंद्र, मतलब जो भी कवि, नए कवियों की भी गाई है मैंने, जैसे बालक गांव से चंद्रगौड़ ब्रह्म ज्ञानी हुए हैं, और भी बहुत हैं।
ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म।
हमारा मकसद रहता है भाई लोगों ने पसंद आ जाओ। और गुरु जी ने दादा आज तक चौदह साल के करियर में ऐसा नहीं होया है कि मैंने कोई रागनी गाई और पब्लिक ने कोई भाई मज़ा नहीं आया इसमें।
हम्म। आप खुद भी लिखते हो अभी?
हाँ, मैंने बहुत रागनियाँ लिखी हैं और मेरी कुछ रागनी तो यूथ फेस्टिवल में फर्स्ट भी आई हैं कॉलेजों में लिखी हुई।
सुनाओ दो एक लाइन।
एक युवा साथियों के ऊपर थी वो रागनी, जो दारू और इसका नशा करते हैं आजकल, उनके लिए थी ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
या दारू चीज बेघन का बीज ज्ञान का और या गाला रे, सुल्फे दारू ते बच रहा कोई भागा आला रे, कोई भागा आला रे।
हम्म।
दारू ऐसी चीज बनाई बनते काम बिगाड़े, नशे नशे में वो है लड़ाई मिले होए मन पाड़े। जो पीवे रोज रहे खाली गोज यो हो जा ब्योंत कुडाला रे, सुल्फे दारू ने बच रहा कोई भागा आला रे।
सुल्फे आला नई बहू के आगे को डोलेगा, घरा बटे आर्या हो भाई कह के बोलेगा। चिलम का पीना फेर के जीना रगर दो बिल्कुल टाला रे, सुल्फे दारू दे बचरिया कोई भागा आला रे। आखिरी कली इसकी। रमेश कुमार गुरुजी ने भी यो ये ज्ञान सिखाया, सुल्फे दारू का नशा करनिया फिर पाछे पछताया। कुमार विकास तेरे तय आस ईब तू पाड़ दे चाला रे, सुल्फे दारू दे बचरिया गोए भागा आला रे।
क्या बात है। अच्छा ये बताओ, ये कहते हैं जो आदमी रागनी सुनता है, सांग सुनता है, वो कभी गलत संगत में नहीं पड़ता, गलत काम नहीं करेगा वो समाज में।
भाई करमपाल ऐसा है, सुनने से कुछ नहीं होता। रावण भी चार वेद छह शास्त्र का ज्ञाता था, लेकिन अमल तो को नहीं कराया उस पढ़ाई पे।
हम्म।
सुनने से कुछ नहीं, उसको गुणने वाला भी चाहिए।
गुणने वाला चाहिए।
मेरी बहुत से कलाकारों के साथ झगड़ा रहता है, क्योंकि स्टेज पर तो इतना भारी भरकम ज्ञान दे देंगे, जमा कट्टे कट्टे रीता दे हैं, उतर दे बैठ दे गाड़ी में, फिर इन्हें दारू सुल्फा और लालच पता नहीं क्या क्या वो करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं इनको ये कहता हूँ, जितना स्टेज पर ज्ञान दे के आए हो उसका दसवां हिस्सा तो अमल कर लो कम से कम। एक भजन है, पढ़िया लिखा सब धूल है, जिसने पढ़ के अमल किया ना।
हम्म।
रावण ज्ञानी था सबसे बढ़कर, चार वेद फिर भी ले आया सिया को अड़कर, चार वेद छह शास्त्र पढ़कर।
हम्म।
क्या पढ़ने का यही असूल है, जड़ी लंका और मिली सिया ना, जिसने पढ़ के अमल किया ना।
हम्म।
आपने सुन लिया पढ़ लिया, उस पर अमल नहीं कराया तो जीवन बेकार है भाई। lakhmi chand की बातों को सुनो, सुन के गुण हो उनको भाई अमल करो, जब फायदा
हम्म। हम्म। से जब आपने फैसला किया कि रागनी को ही प्रोफेशनल अपनाऊंगा, तब क्या रिएक्शन था घर का?
भाई देखो, परिवार तो आज भी खुश नहीं है, उसकी एक वजह है।
हाँ। हम्म।
हमारे परिवार में संगीत का बैकग्राउंड नहीं है कोई।
हम्म।
जितने भी कलाकार हैं ना मार्केट में, उनका किसी का बाबू सांगी था, किसी का दादा कवि था, सांगी था, सबके पीछे एक बड़ा बैनर है।
हम्म। हम्म।
हमारे परिवार में गाड़ियाँ छोड़ो को सुननियाँ भी कोनी।
हम्म।
हमारा चौतरा मई रागनी गाऊँ, आधा गाँव आ जाए हमारे घर के नहीं आऊँगे, <laughs> क्योंकि वो इंटरेस्ट ही नहीं है। वो सारे रिश्तेदार यारे प्यारे सारे नौकरियाँ में है, बटे वो हैं तो बाहर विदेशों में, तो उनको ये लगा करता घर वालों के भाई ये नौकरी ये कर ले तो ठीक है।
हम्म।
तो घर के तो इब भी नू चाहो हैं। मेरी माँ तो कई बार भी इब नू कह दे है कि मैं और काम देख ले, गल गल है रागनी भी गाए जा कोई और दुकानदारी या कुछ और इस तरह देख ले कोई।
हम्म।
तो घर वाले तो देखो जी चाहते ही हैं कि बच्चा एक स्टेबल इनकम के साथ कामयाब हो।
आप, आप प्रोफेशनल रागनियों से जुड़े हुए हैं
हाँ, नहीं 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 नहीं, मेरा यही प्रोफेशन है। तो नहीं नहीं, नौकरी 2011 में हुड्डा सरकार थी, उस टाइम हुड्डा डिपार्टमेंट में रागनियों बेस पर नौकरी मिली थी, परमानेंट वो हो गई थी दो साल बाद सभी साथी, लेकिन मैंने वो ज्वाइन नहीं करी।
नौकरी नहीं है कहीं? ठीक है।
फिर डी एच बी वी एन में पार्ट टू की नौकरी मिली, वो भी नहीं ज्वाइन करी, क्योंकि राग प्राइवेट नौकरियां तो घाटा ही नहीं था भगवान की दया से, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट ही इसमें था, वो इंटरेस्ट वाली बात है ना।
हम्म। हम्म।
और मैं तो ये मानता हूँ करमपाल भाई, आदमी को संतुष्टि करनी चाहिए। रुपया चाहे कितना ही कमा लो, संतुष्टि नहीं है तो रुपया बेकार है।
बिल्कुल।
संतुष्टि चाहे एक रोटी में कर लो चाहे दस में कर लो, संतुष्टि करोगे ओड़े हो जाएगी। मैं तो औलाद को भी यही सिखाता हूँ और साथियों को भी यही ज्ञान देता हूँ भाई संतुष्टि करना सीखो, पैसे की कोई लिमिट नहीं है कमाने की। तो अपनी मेरी संतुष्टि इसमें हो रही है, चाहे भी में एक प्रोग्राम आ जाओ और चाहे भी में बीस प्रोग्राम आ जाओ, मेरी संतुष्टि हो रही, मन मज़ा आ रहा है।
हम्म। हम्म। कॉलेज में थे उस टाइम भी मंच पर रागनियाँ सुनाई, कॉलेज के यूथ फेस्टिवल कार्यक्रम हुआ है।
रागनी तो मैंने स्कूल में सुनाई थी पहली बार, बारहवीं क्लास में था हिसार।
हम्म।
कॉलेजों को मैंने मेरे कॉलेज को कई बार यूथ फेस्टिवलों में फर्स्ट पोजीशन दिलवाई है रागनी के माध्यम से।
छाए रहे होगे कॉलेज में तो फिर पूरे।
कॉलेज में देखो हमारे जो डायरेक्टर थे ना, सतवीर दलाल साहब थे, आसोदा गांव से, बहादुरगढ़ से, वो उनकी बड़ी मेरे ऊपर ये कहूँगा मेहर रही, क्योंकि वो रागनियों में शौकीन थे।
हम्म। अच्छा।
उन्होंने मेरी फर्स्ट सेमेस्टर में रागनी सुन ली, अगले ही दिन ऑफिस में हाजिर करवा लिया।
हम्म।
भाई रिजल्ट रिजल्ट था पिचहत्तर परसेंट और रागनी उनको बड़ी पसंद आई।
हम्म।
मेरी छः के छः साल की फीस माफ़ कर दी थी दलाल साहब ने, रागनी के से प्रसन्न हो गए।
अच्छा, क्या बात है।
हाँ, तो हर सेमेस्टर की बोले इस बंदे की फीस माफ़ है।
फिर तो हौसला बढ़ गया।
बिल्कुल हौसला बढ़ गया और वहाँ से फर्स्ट पोजीशन भी मिली कॉलेज में।
हम्म।
और बस कॉलेज में हौसला बढ़ने के बाद फिर अखबार को पूरा नाम आने लगे, कहीं फोटो वोटो आने लगे।
हम्म।
फिर भगवान ने ऐसा हाथ पकड़ा।
हम्म। किसको गुरु बनाया फिर आपने?
गुरु मेरे ramesh kalawadiya जी हैं जी, दादा lakhmi chand के बेटे थे पंडित तुलेराम जी, उनके चेले हैं रमेश जी।
हम्म।
इनको मैंने सन 2008 में हमारा गांव में गुरु बना थी।
ठीक है।
हमारा भीतर ही घर के कई बार मैंने कह दे यो काम कर दे, मैंने कह दूँ भूल गया। घर के कहे रागनी नहीं भूलता तू, बोलिया रागनी गानी क्यों कौन भूलता, बोलिया काम बोल भूल तू।
हम्म। हम्म। है। हम्म।
तो मेरा इसमें लगन है, मेरी मेरा इंटरेस्ट है। ये मैं सुते सुते मैं चाहे चीता पर खड़ा ओड़े भी मेरे भीतर कुछ ना कुछ बात जगह।
हम्म। आपने अपनी पार्टी किस उम्र में कब बनाई थी?
मेरी पार्टी में 2014 में ग्रुप तैयार करा था जी, कॉलेज से पास आउट होने के बाद।
अच्छा।
उससे पहले वह गुरु जी गेल चल गए और कोई कलाकार आ रहा ओड़ बैठ के उसकी पार्टी में गा लिया, ऐसे था।
हम्म। पार्टी कंटिन्यू चल रही है आपकी?
हाँ, मेरी पार्टी कंटिन्यू चल रही है। भगवान की दया से सभी पॉलिटिकल पार्टियों के साथ प्रोग्राम करता हूँ, सभी नेता अच्छी तरह जानते हैं, सबके प्रोग्राम करता हूँ, सबके गीत गाता हूँ।
हम्म।
और ये जनता भगवान स्वरूप जनता ही मान सम्मान देती है।
ठीक है। हाँ जी, तो बिल्कुल लास्ट में लंबा चल रहा है अपना। दर्शकों को, रागनी के दर्शकों को क्या मैसेज आपका?
पर रागनी के दर्शकों को मैसेज ये है कि अच्छे कलाकारों को सुनो जिनकी बात समझ में आती है और उनको वही बात है, गुणों समझने की कोशिश करो।
हम्म। हम्म।
अगर समझ नहीं आती किसी, मेरे द्वारा बहुत से फ़ोन आ जाए, ऑस्ट्रेलिया गया था मैं, वहाँ से अब भी फ़ोन आ जाए कि भाई साहब इस लाइन का इस शब्द का मतलब क्या है।
हम्म।
मैं बताता हूँ फिर उनको, भाई साहब एक तो विकीपीडिया है, बोले आप तो रागनी पीडिया हो। <laughs> तो आर्ट एंड कल्चर कितना बड़ा डिपार्टमेंट है भारत सरकार का, वहाँ से भी कई बार फ़ोन आ जाते हैं कि कौन सांगी कैसा है, क्या रागनी कैसी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही है कि उनको समझो, पहले पढ़ो। मैंने तेरह साल तक lakhmi chand मांगेराम मेहर सिंह को सिर्फ पढ़िया है, फिर गाना शुरू किया था, बचपन में पढ़ने लग गया था।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो पढ़े बिना कोई फ़ायदा नहीं है, पहले उसको शुद्ध करो, पढ़ो, समझो, फिर गाओ, फिर मंच पर प्रस्तुत करो।
आपने ऑस्ट्रेलिया जिक्र किया, ऑस्ट्रेलिया के विजिट कैसी रही? वहाँ भी अपने रागनियों की शौकीन है?
ऑस्ट्रेलिया बहुत ज़बरदस्त, ऑस्ट्रेलिया में रागनियों का पहला प्रोग्राम था, पॉप प्रोग्राम होया करते, इतनी भीड़ होगी जितनी पॉप प्रोग्राम हम 200 300 400 आदमी आया करते, हज़ारों आदमी आ गए वहाँ।
हैं। हम्म।
और बहुत ज़्यादा बढ़िया विजिट रही, बढ़िया यात्रा रही। वहाँ मेरे भाइयों ने, उन भाइयों ने सब ने एक न्यारा हरियाणा बसा रखा है, ये मानो बहुत बढ़िया प्यार प्रेम देते हैं, अच्छा प्रोग्राम होया।
अच्छा। हरियाणा के अलावा राजस्थान के, उत्तर प्रदेश के या पाकिस्तान के इधर के भी थे क्या?
मैं उधर के लोग थे कुछ, मैं भारत के दस स्टेटों में रागनी गा चुका दो दो तीन दिन बार।
है।
बम्बई, राजस्थान, दिल्ली, यूपी, गुजरात, हरियाणा चलता ही रहता है।
हम्म।
अपना उत्तराखंड, कलकत्ता, जाट रेजिमेंट में हमने एक हफ्ता प्रोग्राम करा था समुद्री जहाज में, हावड़ा ब्रिज के नीचे, और तीन देशों में जा चुका।
हम्म। हम्म।
तो जहाँ भी जाते हैं ना वहाँ हरियाणा के भाई कभी बाट देख दी पाऊँ मी वर्गी।
हम्म। अच्छा, आप बड़ा यंग हो, सुथरा गाँव हो। आजकल जो ये रागनी गायक हैं, यहाँ रागनी गाते हैं, भीड़ तो जुटती है, लेकिन जहाँ ये ठुमके वाली वहाँ हो भीड़ बहुत घनी जुटे है। ये यूथ हमारा क्यों नहीं समझ पा रहा है?
भाई साहब समझेंगे जिस दिन इनका घर या कार्रवाई हो जाएगी ना, जो करिए स्टेज पर बूंदे बोल रहे हैं, जिस दिन इनके बालक लायक जाएंगे ना न्यू ढूंगे मारना बूंदे बोलना, उस दिन ये कलाकार भी समझ जाएंगे और पब्लिक भी समझ जाएगी।
है। है। हम्म।
बाकी पब्लिक ने स्वाद लेना तो मतलब हो भाई साहब, इसे इसे बूढ़े देखे हैं, छोरी नाचे हैं ढूंगे भी देखेंगे यार, बैठे बैठे न्यू भी कहेंगे बोले ना वो ढूंगे मारे बोले, और उड़े बैठे भी रहेंगे सारा दिन, आ भी जाएंगे।
है। है।
तो भाई गलती तो कलाकारों की, कई कलाकार ने कहते बोले हम क्या करा पब्लिक चाहो, पब्लिक तो न्यू चाहूंगी उगाड़े हो जो स्टेज पर हो जाओगी तुम।
हम्म।
गलती है कलाकारों की, शत प्रतिशत गलती है कलाकारों की, ऊपर तक गलती हो जाए फिर कमेटी वाले की, इनने भी सोचना चाहिए वह थारे बालक हैं वे देखें तो के कलाकार नहीं नहीं सोचते थारे बीस बीस साल की छोरी हो रही है, पच्चीस पच्चीस साल की बयान मान छोरी हो रही है, तो हम ये बोलो यूट्यूब सारा जाओ है यहाँ के मुँह रह जे हैं, लेकिन पैसा आंधी दौड़ है भाई, पैसे सस्ती लोग फिर तो हम पागल हो रहे हैं, लेकिन जलेबियाँ ही डाल दो चार दिन खाई जाएंगे, आखिरी में दादा लक्ष्मी की रागनी रोटी गुरु जी क्या करे रोटी ही खानी पड़ेंगी आखिरी में।
हम्म। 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 ठीक है। है। क्या विजन लेकर चल रहे हो जिंदगी में? अभी तो पूरा यंग हो। हाँ, पूरे इस जो रागनी के दर्शक हैं, श्रोता हैं पूरे देश के, किस तरह का आप मतलब दर्शक अपना देखना चाहते हो कि मैं कैसा सुनाऊं कि मेरा दर्शक?
भाई साहब, भाई साहब विजन ऐसा है करमपाल भाई, एक भजन दादा lakhmi chand का अपरंपार तेरी माया प्रभु के कर देख छन में, मन की सोची बनती को ना जो मानस के मन में।
हम्म। है।
बहुत सी बार ऐसा सोच के जाते हैं आज उस स्टेज पर नू करांगे नू गावां नू करांगे, लेकिन मन की सोची कुछ नहीं होती।
है।
सच्ची लगन मेहनत नीयत से छत्तीस साल का हो गया आज तक होका का स्वाद नहीं मेरा, दूसरे दूसरे नशे तो कदे करे को नहीं, होका भी नहीं पिया जीवन में।
हम्म। हम्म।
इस मेहनत लगन तो लग रहे हैं, युवाओं को अच्छी शिक्षा देने का प्रयास रहता है मंच के माध्यम से, और चाहे दोहरा बैठ जाओ उसको भी अच्छी शिक्षा देते हैं, कोई गलत ऐब नहीं है, कोई नशा नहीं करते, और विजन यही है बस भाई, इतना मालिक की कृपा है ना, इतना यो गला दे रखा है, इतना बढ़िया सत का धर्म का प्रचार करा, आगे का आगे भगवान की जो इच्छा होगी वो हो जाएगा।
हम्म। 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 एक और, आप जैसे यूथ फेस्टिवल में गाते हो, वहाँ इतनी कॉलेज में भीड़ जुटती है, यूनिवर्सिटी में, आप कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में देखा, हिसार में, जीजेबी में भी देखा, लेकिन रागनी कंपटीशन में तो यूथ क्यों नहीं आ रहा यूथ?
ना ना हमारी रागनी हो इतना यूथ सुनो, Delhi_University में जहाँ आज तक रागनी नहीं गाई, कनाट प्लेस में हमने तो वहाँ टिकट लगा लगा के शो हुए हैं हमारे, जानी चोर के सांग करे हैं।
अच्छा।
ऐसा नहीं है भाई साहब, वही बात है ना, समझाने का फर्क है। जो एक बार हमको सुन लेता है भगवान की दया से वो जुड़ता है।
है। हम्म।
बहुत से यूथ और लेडीज हैं, लड़कियां कॉलेज में ऐसी जो ये बोलती भाई साहब आपकी रागनी सुन के हमने रागनी सुनने लगे नहीं, कदे रागनी तन्नू नफरत सी हुआ कर दे के रागनी बोले।
चलो बहुत बधाई, आप इसी तरह से रागनियों को आगे बढ़ाते रहो। ये थे मेरे साथ भाई vikas satrod, satrod, और हिसार ज़िले का गांव है और है छोटी सातरोड है।
धन्यवाद करमपाल भाई। छोटी सात रोड। हाँ।
छोटी उम्र में पूरे हरियाणा में, पूरे देश भर में रागिनी के शौकीनों के बीच अपना एक नाम कमाया है, एक मुकाम हासिल किया है। आप padtal tv पर बने रहिए, कमेंट्स लिखिए। मैं आपका दोस्त करमपाल, धन्यवाद।